Hello viewers, हम कर रहे हैं कक्षा नवी के बेसलाइन टेस्ट की तयारी जो के आपका स्कूल शुरू होते से ही होने वाला है और आज हम कर रहे हैं इंगलिश के बेसलाइन टेस्ट की तयारी तो शुरू करते हैं प्रश्न है, क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है आपको अपने क्लास टीचर को एक अप्लिकेशन लिखनी है दो दिन का आउकाश चुट्टी देने के लिए आपको अप्लिकेशन लिखनी है तो अप्लिकेशन किस तरह से लिखते हैं तो अप्लिकेशन से संबंधित वीडियो चैनल पर पहले सही है हम यह वाली application अब भी लिखेंगे तो इसका answer होगा to the class teacher उसके बाद यहाँ school का नाम आएगा तो आपकी जो भी school है उस school का नाम आपको यहाँ लिखना है हमने यहाँ लिख दिया है model school bopal क्योंकि यहाँ पर जो application लिखने हो class teacher को लिखने इसलिए हमने यहाँ लिखा to the class teacher उसके बाद यहाँ school का नाम यहाँ आएगा इसके बाद हम लिखेंगे subject तो subject क्या होगा यह application में ही दे रखा है यहाँ पर क्या subject है for two days leave दो दिन के अउकाश के लिखने थी हमें तो हम यहाँ subject में लिखेंगे for two days leave इसके बाद हम लिखेंगे sir या madam जो भी आपके class teacher हो उसके अनुसार आपको लिखनी है यदि आपके class teacher madam है तो आपको यहाँ पर madam madam लिखना है ठीक है उसके बाद हम लिखेंगे with respect I am a student of class 9th A of your school तो यदि आपकी school में section नहीं है तो ABC आपको नहीं लिखने क्यों 9th ही लिखना है with respect I am a student of class 9th A of your school I am suffering from fever last night तो हमने यहाँ लिखा है respect मतलब आदर के साथ I am a student of class 9th A of your school में आपकी school का नवी का student हूँ I am suffering from fever last night में पिछली रास से ही fever मतलब बुखार से पिड़े तो मुझे पिछली रास से बुखार है So I can not attend the class इसलिए में class attend नहीं कर पाऊंगा या कक्षा में नहीं आ पाऊंगा Kindly grant me two days leave क्रपया मुझे दो दिन का आउकाश देने की क्रपा करें Thank you, धन्यवाद और यहां question हमें two days लिखाता है यदि three या four days हो तो हमें यहां पे जहां application हम लिखेंगे यहां पर हमें उसको change कर देना जितने दिन की application लिखने का लिखा होगा उतने ही दिन का में लिखना है तो यहां पर question में two days leave था इसलिए हमने two days leave लिखा है Kindly grant me two days leave Thanking you और उसके बाद यहां हमें application के इस तरफ लिखना है Your obediently आपका अग्याकारी उसके बाद यहां पर आपको अपना नाम लिखना है और उसके बाद यहां आ जाएगा class ninth तो इस प्रकार से application है आसानी से आप लिख सकोगे इसको class teacher के नाम से application लिखनी है और यह question अधिकतर best time test में और आपकी त्रे मासिक exam में आता ही है very important है आपको याद कर लेना चाहिए इसके बाद अगला question है What is your name What is your name तो आपको यहाँ पर लिखना है my name my name is तो यहाँ my name is के बाद जो भी आपका नाम हो वो यहाँ लिखना है जिसे my name is sonu asu and you sonu या monu या जो भी आपका नाम हो वो यहाँ आपको लिखना है अपना नाम यह लिखना है, पूरा नाम भी लिख सकते हो इसके बाद अगला है In which class do you study? तो हम लिखेंगे I study in class 9th इसके बाद अगला है What is the name of your school? तो यहाँ पर आपको अपनी school का नाम लिखना है तो हम यहाँ पर लिख देंगे My school My school name is तो जो भी आपकी school का नाम है वो यहाँ आपको लिखना है अपनी school का नाम है लिखना है जैसे हमने यहाँ लिखा था My school name is Model School Bhopal My school name is Model School Bhopal इसके बादे write the names of days in a week सब्ता के दिनों के नाम है लिखने हैं तो सब्ता के दिनों के हम यह नाम लिखेंगे तो सब्ता के दिन की शुरुवात होती मंडे से तो हम यह लिखेंगे Monday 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 Tuesday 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 फिर हम लिखेंगे Wednesday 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 Thursday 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 Friday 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 के बाद हम लिखेंगे Saturday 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 और फिर Sunday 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 इस प्रकार सब्ता के दिनों के नाम हम यह लिख देंगे और यह very important question है आपको 83 के एक्जाम के लिए भी important है यह प्रशने एक्जाम में आती है इसके पाद जो अगला question है वह opposite word है विपरित या विलोम शब्द जिसे हम इंदी में कहते हैं तो opposite word में जो है वो है big बी आई जी big का opposite हो जाएगा small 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 अगला opposite है t a double tall tall का s h o r t short इसके बाद है अगला है happy h a double p y happy का opposite है s a d sad h o t hot hot मतलब गर्म का opposite c o l d cold थंडा c l e a n clean का opposite d i r t y dirty clean मतलब साफ dirty मतलब गंदा इसके बाद weak w e a k weak मिन्स कमजोर और इसका opposite है s t r o n g strong मजबूत f a t fat इसका opposite t h i n thin तो यह opposite word है big big मिन्स बड़ा s m a double small small चोटा t a double tall लंबा और इसका opposite होता है short s h o r t short मतलब चोटा अगला है happy h a double p y happy मतलब खुश s a d sat मतलब दुखी h o t hot hot गर्म और इसका opposite c o l d cold थंडा c l e a n clean साफ इसका opposite हो जाएगा d i r t y dirty गंदा w e a k weak मतलब कमजोर और इसका opposite है s t r o n g strong मजबूत f a t fat मतलब मोटा और t h i n thin मतलब पतला तो ये कुछ opposite है जो कि आपको याद होने ही चाहिए इसके लावा और भी है जो हूँ अगले वीडियो में देखेंगे तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नवी और दस्री की संपूर्ण तयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए